हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MI versus BLR full stats plus info, यानी देखने वाले हैं Mumbai Indians versus Royal Challengers Bangalore from the Dream11 IPL 2020। Final update के लिए आपको टेलीग्राम में जरूर जुड़ जाना है, किसी भी प्रकार का अपडेट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। कल रिद्धिमान साहा ओपनिंग पे आए थे, मैंने जैसे ही देखा आपको टेलीग्राम में बताया, बहुत लोगों के मैसेजेस आए कि उन्होंने ट्राई किया, मैं खुद ट्राई नहीं कर पाया, लेकिन मैंने मेक श्योर किया कि मैं आपको पहले बताऊं और उम्मीद करता हूं आपको उससे कुछ ना कुछ फ़ायदा मिला था और एटलीस्ट कुछ लोग तो चेंज कर पाए होंगे। तो ये टेलीग्राम के अपडेट्स इंपॉर्टेंट रहते हैं, आप प्लीज़ टेलीग्राम में ज़रूर जुड़ जाएं। 1,38,000 लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। यहाँ पे आपको बता दूं, वेन्यू की बात करते हैं तो शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी में मैच खेला जाएगा। लास्ट मैच में आपने ज़रूर यहाँ पे कुछ अच्छे स्कोर बनते देखे, आपने देखा कि यहाँ पे अच्छा चेस किया राजस्थान रॉयल्स ने मुंबई का टारगेट, लेकिन मैं अभी भी यही मान के चलूंगा कि पिच जो है थोड़ी स्लो है, ड्राई हो चुकी है। उस दिन हमें अच्छे रन देखने को ज़रूर मिले और आज भी जो टीम्स हैं अच्छी खेल रही हैं। मुंबई का स्कोर बाकी टीम्स के मुकाबले में हर मैच में ज़्यादा जा रहा है। मुंबई बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर रही है और बेंगलोर में भी कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं, विराट कोहली, एरन फिंच, देवदत्त पडिक्कल और ए बी डिविलियर्स, जो कि हाई स्कोरिंग कर सकते हैं। लास्ट मैच भी जो इन्होंने टीम्स ने खेला था एक काफ़ी अच्छा मैच किया था, दोनों टीम ने 200 से ऊपर रन करके सुपर ओवर खेला था और वहाँ आरसीबी जीती थी, यानी बेंगलोर की टीम जीती थी। यहाँ पे आपको बता दूं, आप सारे मैचेस देख सकते हैं, मैच नंबर 1 से लेकर लास्ट तक जितने भी मैचेस हुए हैं मैंने सब आपके लिए लिखे हैं ताकि आपको पता रहे इस पिच पे क्या हो रहा है। इस विकेट पे आप धीरे धीरे गौर करिएगा, रन्स कम होने लगे हैं। यहाँ पे आप देखेंगे रन्स थोड़े कम होते जा रहे हैं और फाइनली आप देखेंगे कि पिछले कुछ मैचेस में मुंबई राजस्थान ने जरूर एक हाई स्कोरिंग खेला है, लेकिन नॉर्मली आपको मैं फाइनल जो है पिच का वर्डिक्ट की कैसे होने वाली है टेलीग्राम पे ज़रूर बता दूंगा करीब 7 बजे के। 16 मैचेस इस ग्राउंड पे खेले जा चुके हैं जिसमें विकेट्स गई हैं टोटल 173 मेरे दोस्त, और वो 173 विकेट्स में 109 विकेटें फास्ट बॉलर्स को मिली हैं, यानी मैक्सिमम विकेट्स फास्ट बॉलर्स लेके जा रहे हैं। टोटल स्पिनर्स को 53 विकेट्स मिली हैं, 11 रन आउट भी हुए हैं। पहली इनिंग्स में जहां 53 फास्ट को विकेट्स गई है, दूसरी इनिंग्स में वहां पे 56 गई है फास्ट को, यानी सेकंड इनिंग्स में फास्ट बॉलर ने ज़्यादा विकेटें ली है, स्पिनर्स का लगभग दोनों इनिंग्स में बराबर रहा है। अगर आप देखेंगे पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम 7 मैच जीती है, दूसरी बल्लेबाजी करने वाली अभी तक 8 मैच जीती है। अगर आप टाई देखेंगे तो एक मैच टाई भी हुआ है, सुपर ओवर में भी गया है। एवरेज स्कोर यहाँ 146 रहा है पहली इनिंग्स का, जबकि दूसरी इनिंग्स का रहा है 142। आपस में इन दोनों टीम्स ने 28 मैच खेले हैं, जिसमें 10 मैच मुंबई जीता है, 10 मैच माफ कीजिएगा 18 मैच मुंबई जीता है, 10 मैच बेंगलोर जीती है। 2 मैच इन्होंने इसी देश में यानी यूएई में भी खेले हैं, जबकि दोनों वो मैचेस बेंगलोर जीती है, चाहे वो आज का मैच देखो आप या सीजन 2014 में हुआ था उसमें देखो। इस साल जो मैच हुआ है मैच नंबर 10, उसमें बेंगलोर ने किए थे 201 पे 3। मुंबई ने भी चेस करते करते ईशान किशन की मदद और पोलार्ड की पार्टनरशिप, जो बहुत तगड़ी पार्टनरशिप गई थी, उसकी बदौलत यहाँ पे इक्वल किया स्कोर, लेकिन फिर भी हार गए थे सुपर ओवर में। De Villiers 55 not out, Devdutt Padikkal 54, Aaron Finch 52, Trent Boult 2 विकेटें। यहाँ से मुंबई इंडियंस से ईशान किशन 99, पोलार्ड 60 not out और आरसीबी के बॉलर सबसे अच्छे रहे थे 2 विकेटों से उदाना।
लास्ट ईयर के भी आप इनके दोनों मैचेस देख सकते हैं, चाहे वो मैच नंबर सेवन हो या चाहे मैच नंबर थर्टी वन, दोनों पे आप देख सकते हैं कि किसने क्या किया था। मुंबई ने ही दोनों मैचेस जीते थे और जो रेगुलर परफॉर्मर करके गए थे दोनों मैचेस में वो थे डिविलियर्स, क्योंकि पहले मैच में सेवेंटी नॉट आउट किया, यहाँ पे सेवेंटी फाइव नॉट आउट, और आज जो मैंने आपको पहले ही बताया है कि इस साल मैच खेला गया उसमें भी डिविलियर्स के फिफ्टी फाइव नॉट आउट ही हैं। तो अच्छा कर रहे हैं ये मुंबई के आगे। यहाँ पर आप फिर से एक बार गौर कर सकते हो, ये रहा आपको यहाँ पर भी बताया। तो हर मैच में कौन कर रहा है, रन्स डिविलियर्स कर रहे हैं। यार मुंबई के लिए एक अच्छी बात यह है कि इनका जो पहले का परफॉर्मेंस है उसकी वजह से ये आज भी अगर मैच जीतती है सीधा रैंक वन रहेंगी पॉइंट्स टेबल पे। तो यहाँ पे डीकॉक और ईशान किशन ओपनिंग कर रहे हैं। रोहित शर्मा का क्लियर नहीं है फिटनेस का, इंडिया की टीम में भी सिलेक्ट नहीं हुए हैं आगे की, तो ये सिर्फ और ही डाउट डाल रहा है। लेकिन मुंबई इंडियंस के लिए वो प्रैक्टिस कर रहे थे, तो मैं कह नहीं सकता कि रोहित खेलेंगे कि नहीं। मैं मान के चल रहा हूँ कि आज के मैच में भी शायद बाहर ही रहें। यहाँ पर फिर आपको क्विंटन डिकॉक और ईशान किशन ओपनिंग करते दिख सकते हैं। लास्ट मैच में इन्होंने ऑलरेडी बेंगलोर के आगे नाइन्टी किया था और वो बहुत अच्छा नाइन्टी था, उस मैच में लोगों ने लिया ही नहीं था किशन को। और यहाँ पर आपको बता दूँ सूर्य कुमार यादव ये भी अच्छा कर रहे हैं और जनरली आप देखेंगे नंबर तीन पे अच्छा रोल अदा कर सकते हैं। सौरभ तिवारी है, हार्दिक पांड्या है, Kieron Pollard, Krunal Pandya, James Pattinson, Chahar, Trent Boult और जसप्रीत बुमराह भी आपको इनकी टीम में दिखेंगे। यहाँ पे अगर टीम चाहे तो नेथन कुल्टर-नाइल को वापस ला सकता है, लेकिन लास्ट मैच में एक इकलौते पैटिंसन ही थे जिन्होंने दो विकेटें ली, तो मुझे लगता है अभी भी बाहर ही रखेंगे कुल्टर-नाइल को। रेस्ट देना चाहे टीम अगर ट्रेंट बोल्ट को तो मिचेल मैक्लेनेगन ऑप्शन है, क्योंकि मिचेल मैक्लेनेगन ने ना कि सिर्फ डिविलियर्स बल्कि विराट कोहली को भी बहुत बार ट्रबल किया है, तो बेंच पे मिचेल मैक्लेनेगन है एक बहुत अच्छे फास्ट बॉलर। विकेट्स के मामले में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा विकेटें लिए यहाँ जसप्रीत बुमराह ने सत्रह विकेटें, ट्रेंट बोल्ट ने भी सोलह विकेटें लिए मुंबई के लिए, तेरह विकेटें लिए राहुल चहर ने, जेम्स पैटिंसन ग्यारह, क्रुणाल पांड्या पाँच, नेथन कुल्टर-नाइल दो और कायरन पोलार्ड दो। लास्ट मैच में इनके ऐसे ओवर्स डले थे, नेथन कुल्टर-नाइल तो खेले नहीं थे, क्रुणाल और कायरन पोलार्ड में दो दो ओवर बटे थे, बाकी ज़्यादातर पूरे ओवर डालते हैं। यहाँ पे एक बात आपको ऑलरेडी बता के चलना चाहूँगा कि उन्नीसवें ओवर में ही चेस हो गया था टारगेट, इनके सामने राजस्थान रॉयल्स ने चेस कर दिया था, तो ट्वेंटी ओवर तक की आपको नौबत ही नहीं दिखी, इसलिए आपको कहीं यहाँ पर ट्वेंटी नहीं दिख रहा। इतने ही ओवर डले थे, मैंने सब बता दिया किसने कब डाला था। जनरली डेथ बॉलर इनके बुमराह हैं और स्टार्टिंग में बोल्ट और पैटिंसन डालते हैं ओवर, और आखिरी में भी एक आधा ओवर बोल्ट और पैटिंसन डालेंगे। Player roles plus recent form before IPL, Mumbai के full stats plus info and साथ ही साथ आपके लिए लास्ट सीजन के इनके मोस्ट रन्स करने वाले प्लेयर और टॉप विकेट टेकर्स वो भी मैंने यहाँ पे लिख के दिए हैं। जो लास्ट सीजन हुआ था डीकॉक और बुमराह वही इस साल भी हो रहा है, लेकिन हार्दिक का ध्यान रखिएगा इस साल बॉलिंग नहीं कर रहे। बेंगलौर की तरफ से एक बड़ी न्यूज़ है, नवदीप सैनी ने अपनी वेबिंग स्प्लिट कर ली थी, यानी हाथ में कुछ इशू की वजह से हो सकता है वो आज का मैच ना खेलें, और बहुत ज़रूरी होता है फास्ट बॉलर के लिए कि उनका वेबिंग स्प्लिट ना हो, बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। इस वजह से शायद आज नवदीप सैनी आपको खेलते ना दिखें। वो कितना सीरियस था वो भी क्लियर नहीं किया गया, लेकिन आज हमें क्लियर हो जाएगा कि ये खेलते हैं कि नहीं टॉस टाइम पर। तो टेलीग्राम पर जुड़ना इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से नहीं भूलना। यहाँ पे हम बेंगलोर की बात करें तो इन्होंने भी ग्यारह में से ठीक सात मैच ही जीते हैं, जबकि लॉस इन्होंने किए हैं चार।
आपको मैं बता दूं कि एरन फिंच के काफ़ी अच्छे रन तो नहीं रहे, लेकिन जो सबसे अच्छी पॉजिटिव बात है वो 52 रन की इनकी बेस्ट पारी जो इस आईपीएल में रही है, किसके सामने आई है, मुंबई इंडियंस के सामने। देवदत्त पडिक्कल ने भी उस मैच में 54 किए, एबी डिविलियर्स ने भी 55 नॉट आउट किए थे। यहाँ पे विराट कोहली उस मैच में केवल तीन पर आउट हो गए थे, तो ध्यान रख के चलना मुंबई के आगे लास्ट मैच में जल्दी आउट हुए थे, राहुल चहर ने इनको आउट किया था। गुरकीरत सिंह है, मोइन अली है, वॉशिंगटन सुंदर, क्रिस मॉरिस, नवदीप सैनी का ऑलरेडी पता है डाउटफुल है, तो टीम में उमेश यादव को जगह मिल सकती है, या अगर टीम चाहे मोइन की जगह कोई और प्लेयर ला सकते हैं यानी उदाना, और इंडियन में स्पिनर को लेके आ सकते हैं। ऑप्शंस हैं पवन नेगी, शबाज खान, तो बेहतरीन ऑप्शंस हैं, तो वो कुछ भी चेंजेस बेंगलोर आपको करते दिख सकता है। यूजी चहल और मोहम्मद सिराज इनके लिए खेलेंगे, ध्यान रखिएगा मोहम्मद सिराज ने इसी ग्राउंड पर सबसे अच्छा प्रदर्शन दिया था अपना और काफ़ी खास किया था उस मैच में, दो मेडन और तीन विकेट डाल के। नीचे आपको मैं यहाँ पे बताऊंगा अभी कि कैसी परफॉर्मेंस रही है किसकी इस विकेट पे। इसीरू उदाना के बारे में भी बताना चाहूँगा कि यहाँ पे आपको शायद खेलते दिख सकते हैं इस मैच में। ये सारा आपको इनका बेंच प्लेयर्स दिख रहे हैं, डेथ ओवर इनके लिए क्रिस मॉरिस करेंगे। अगर आप total bowling figures plus last match over देखना चाहते हो तो वो भी आप देख सकते हो, जिसमें युजवेंद्र चहल है सोलह विकटें, क्रिस मॉरिस हैं दस विकटें, इसीरू उदाना सात विकटें। टोटली मैंने ये भी बताया कि किसने किस स्टेज पे ओवर डाले थे, हर चीज़ देख के ही चलना। ठीक मुंबई की तरह इनको भी बीसवां ओवर डालने का मौका नहीं मिला था। यहाँ पे सीएसके की टीम ने ऋतुराज गायकवाड़ की मदद से उन्नीसवें ओवर में चेस कर लिया था और उस मैच में गायकवाड़ हमारे लिए बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक भी साबित हुई थी। तो उम्मीद करूंगा आप ऐसी चीज़ों के लिए चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करेंगे। यहाँ पे आप देखना चाहें तो बेंगलोर के player roles plus recent form, RCB के बेंगलोर के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो और साथ ही साथ लास्ट ईयर के टॉप रन स्कोरर और टॉप विकेट टेकर्स देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे हैं। लास्ट मैच की आप स्टोरी देखना चाहें तो देख सकते हैं, बोल्ट ने आउट किया था फिंच और पडिक्कल को, राहुल चार ने आउट किया था कोहली को, सुंदर ने आउट किया था रोहित शर्मा को, यूजी चहल ने आउट किया क्विंटन डिकॉक को, जबकि उदाना ने दो विकेटें ली सूर्य कुमार यादव और ईशान किशन की। जैम्पा उस मैच में खेले थे, उन्होंने हार्दिक पांड्या को आउट किया था और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर वो मैच जीत गया था सुपर ओवर में। इस विकेट पे अभी तक यानी इसी वेन्यू पे अबू धाबी के रोहित शर्मा ने छह मैच में दो सौ सैंतीस रन किए हैं, सूर्य कुमार ने किए सात मैच में टू फिफ्टी सिक्स, डीकॉक ने किए सात मैच में एक सौ चौरानवे, विराट कोहली ने किए दो मैच में नब्बे रन, पडिक्कल ने किए दो मैच में अट्ठासी। बुमराह का काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा इस ग्राउंड पे, सात मैच में दस विकेट, लेकिन सबसे अच्छे जो बॉलर मुझे इस ग्राउंड पे लगे थे मोहम्मद सिराज। इकलौता मैच यहाँ खेला, उस मैच में दो मेडन और तीन विकेट भी किए। चहल ने दो मैच में पाँच विकेटें, बोल्ट ने सात मैच में आठ और पैटरसन ने छह मैच में नौ विकेटें। ये वेन्यू स्पेसिफिक है, यानी कि इसी ग्राउंड पे किसने क्या किया है ये वो वाला परफॉर्मेंस है, तो इस पर थोड़ा गौर ज़्यादा कर सकते हो। मुंबई इंडियंस का हम प्लेयर मैचअप्स देखेंगे बेंगलोर के बैट्समैन के आगे कि मुंबई के बॉलर्स कैसा कर रहे हैं बेंगलोर के बैट्समैन के आगे। देवदत्त पडिक्कल को आउट किया था लास्ट मैच में यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट ने, तो टोटल अभी तक इन्होंने दस गेंद डाली है, पडिक्कल को चौदह रन खाते हुए एक बार आउट किया है। एरन फिंच तंग रहे हैं ट्रेंट बोल्ट से, ये सबको पता है। ओडीआई मैचेस में स्पेसिफिकली अगर आपने देखा है तो चार बार आउट हुए हैं ये ट्रेंट बोल्ट से। टी ट्वेंटी में भी वही कहानी है और लास्ट मैच में भी आउट किया था ट्रेंट बोल्ट ने इनको। सोलह मैच में बाईस रन एक विकेट और इंक्लूडिंग पिछले मैच की विकेट, ध्यान रखिएगा। जसप्रीत बुमराह ने अट्ठाईस गेंद डाली है, फिंच को चौबीस रन देते हुए एक बार आउट किया है। विराट कोहली तंग रहे हैं मिचेल मैक्लेनाघन से, पहले ही आपको बताया था बहुत अच्छे पेस बॉलर हैं, बाउंस वाली बॉल्स डालते हैं, इनको काफ़ी बार शॉर्ट लेंथ पे आउट किया है और काफ़ी बार स्लिप पे कैचेस भी करवाए हैं।
राहुल चहर ने अभी तक इनको पांच ही गेंद डाली है, जिसमें एक रन खाकर एक बार आउट भी किया है विराट कोहली को। ट्रेंट बोल्ट का मैं आपको कंपैरिजन दिखाना चाहता था विराट कोहली से। विराट कभी आउट नहीं हुए ट्रेंट बोल्ट को सिवाय एक साल 2019 में तीन बार वनडे में आउट किया ट्रेंट बोल्ट ने इनको। तेईस गेंद डालकर सात रन खाए, लेकिन तीन बार आउट किया। ये बहुत मतलब एक क्लासिक बैटल है। अर्ली स्विंग पे थोड़ा आप कह सकते हो विराट कोहली को ट्रबल किया ट्रेंट बोल्ट ने, लेकिन ये सब मैचेस जो जनरली थे बाहर थे, इंडिया के, यूएई के, यहाँ पे नहीं हुए थे। क्यों मैं आपको ऐसा बता रहा हूँ कि वो ट्रेंट बोल्ट के होम मैचेस भी रह चुके हैं, इंग्लैंड में भी आउट किया था इन्होंने, आपको ध्यान होगा, लेकिन वो सब इंग्लैंड न्यूजीलैंड की पिचेस थी जो फास्ट बॉलर्स को सपोर्ट करती है। यूएई इंडिया ऐसी विकेट्स पे आउट नहीं किया है ज़्यादातर बोल्ट ने विराट कोहली को, और वहां पर विराट डोमिनेट कर रहे हैं। एबी डिविलियर्स का देखोगे कृणाल पांड्या के आगे चार बार आउट हुए हैं। ये सबको पता है कि काफ़ी बार मैंने आपको बताया, जब भी आरसीबी एमआई का मैच हुआ कृणाल पांड्या तंग करते हैं यहाँ पे एबी डिविलियर्स को, जबकि जसप्रीत बुमराह की बात करें इन्होंने भी दो बार एबी डिविलियर्स को आउट कर रखा है। लास्ट मैच में काफ़ी अच्छे से एबी डिविलियर्स ने संभाला, लास्ट में आए तब तक कृणाल पांड्या का रोल ही नहीं था और फिफ्टी फाइव not out भी कर दिए। अब हम मुंबई के बैट्समैन देख लेते हैं बेंगलोर के बॉलर्स के आगे। तो रोहित शर्मा का देखोगे तो उमेश यादव के आगे चार बार आउट हुए हैं, चहल एक बार आउट आउट कर चुके हैं रोहित शर्मा को, और वॉशिंगटन सुंदर ने भी दो बार आउट किया रोहित शर्मा को। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि उमेश यादव आज का मैच खेल भी सकते हैं, लेकिन रोहित का डाउटफुल है थोड़ा। क्यों उमेश अंदर आ सकते हैं मेरे भाई? उमेश अंदर आ सकते हैं नवदीप सैनी की जगह, जिन्होंने अपने हाथ पे कुछ इंजरी की वजह से, वेबिंग स्प्लिट की वजह से शायद आज का मैच आपको खेलते ना दिखें। रोहित शर्मा का आपको पता है अभी बहुत बड़ा डाउट है कि वो खेलेंगे कि नहीं खेलेंगे। इंडिया की टीम में भी सिलेक्ट नहीं हुए हैं, ये देखते हुए चांसेस कम ही लग रहे हैं। क्विंटन डिकॉक आउट हुए हैं यूजी चहल को चार बार, लेकिन क्रिस मॉरिस को डोमिनेट किया। तो युजवेंद्र चहल ने लास्ट मैच में भी डिकॉक को आउट किया था, काफी बार डोमिनेट करते हैं इनको। ईशान किशन इसुरु उदाना की गेंद पे आउट हुए थे लास्ट मैच में। यूजी चहल इनको एक बार पहले आउट कर चुके हैं, लेकिन लास्ट मैच में इन्होंने पूरा इन सबको डोमिनेट किया था और अच्छे खासे रन करके दिए थे मुंबई इंडियंस के लिए। सूर्य कुमार यादव आठ गेंद आठ रन एक बार आउट हुए हैं क्रिस मॉरिस को, और उदाना की दो गेंदों में जीरो रन करके एक बार आउट हुए हैं, including last match. Kieron Pollard का बताना चाहूंगा, नवदीप सैनी के आगे दो बार आउट हुए हैं, युजवेंद्र चहल को रन किए हैं लेकिन चार बार आउट हुए हैं, और मॉरिस के आगे भी एक बार आउट हुए हैं। ये देख के चलना क्योंकि क्रिस मॉरिस और पोलार्ड काफी हद तक बैटल होगा डेथ में। हार्दिक पांड्या का आप देखेंगे यूजी चहल के आगे एक बार आउट हुए हैं, बाकी सबके आगे ठीक ठाक खेले हैं, लेकिन क्रिस मॉरिसन को इंटरनेशनल मैचेस में दो बार आउट किया है, वनडे इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मिलाकर दो बार ही आउट किया है इनको, लेकिन आईपीएल में अभी तक कामयाब नहीं रहे। आईपीएल में हार्दिक ने इनको रन किए हैं। कृणाल पांड्या उमेश यादव से थोड़ा तंग रहे हैं, आठ बॉल में रन तो किए बारह, लेकिन एक बार आउट हुए हैं, जबकि सौरभ तिवारी युजवेंद्र चहल को आराम से खेले हैं, चौदह गेंद में आठ रन एक विकेट। तो टीम सिलेक्शन पे आने के बाद आपको विकेट कीपिंग कैटेगरी में तीन अच्छे खिलाड़ी मिलेंगे जो तीनों ही आप टीम में लेना चाहोगे। क्विंटन डिकॉक ग्यारह मैच में तीन सौ चौहत्तर रन कर चुके हैं, थ्री सेवेंटी फोर रन करके टॉप स्कोरर हैं। ईशान किशन नौ मैचेस में टू नाइंटी एट रन कर चुके हैं और ये भी सेकंड हाईएस्ट स्कोरर है मुंबई इंडियंस के। जबकि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर से अभी तक एबी डिविलियर्स ने ग्यारह मैच में तीन सौ चौबीस रन किए हैं, including a very important knock of fifty five not out against the same opposition. और यहाँ पे ईशान किशन भी कैसे भूल सकते हो, नाइनटी नाइन किया था against the same opposition of Bangalore. तो ये तीनों प्लेयर्स ऐसे हैं जिनको आप टीम में लेना चाहोगे। मैं अभी के लिए क्विंटन डिकॉक और एबी डिविलियर्स को लेकर चल रहा हूँ। ईशान किशन को टीम में मैंने अपनी जगह नहीं दी है।
तो पहले मैं आपको थोड़ा सेफ टीम दिखा रहा हूँ। इस टीम में मैं विराट कोहली को ले रहा हूँ, लेकिन अपनी रिस्की टीम में कुछ अलग करके जाऊंगा, वो भी टीम मैं आपको दिखाने वाला हूँ इसी वीडियो में। सेफ टीम में आपको बता दूं, विराट कोहली को टीम में पिक करने की कोशिश करी है, सूर्य कुमार यादव को पिक किया है और यहाँ पे मैंने पिक किया है एरन फिंच को। अब देखो, देवदत्त पडिक्कल ने यहाँ पे बहुत बेहतर खेला है एरन फिंच से, लेकिन मैं उम्मीद कर रहा हूँ इस मैच में अगर फिंच पडिक्कल से अच्छा स्कोर कर सकते हैं, जो कि चांसेस हैं, दोनों ओपनर्स हैं टीम में। Aaron Finch is a world renowned player, अच्छी खासी इनिंग्स खेल रखी है इन्होंने। प्रॉब्लम बस इतना है, थोड़ा फॉर्म में नहीं है, लेकिन अगर फिंच कर देते हैं पडिक्कल जितना ही स्कोर तो मेरा आधा क्रेडिट भी बच जाता है और बाकी जगह मैं टीम बेहतर कर पाऊंगा। यहाँ पे आप लेना चाहें तो देवदत्त पडिक्कल, हार्दिक पांड्या हमारे लास्ट मैच में टीम में भी थे और सौरभ तिवारी भी आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। ये सब प्लेयर्स का थोड़ा ध्यान रखें। अगर आप रोहित शर्मा देखते हैं खेलते हुए, ऑब्वियसली फिर तो ह्यूज क्रेडिट प्रॉब्लम आ जाएगा आपको इसी मैच में। मैं सबके रन ऊपर धीरे धीरे स्क्रीन पर डालता जा रहा हूँ ताकि आप देख पाएँ किसने कितने स्कोर किया और अपनी बेहतर से बेहतर टीम बना के अच्छा सा रिजल्ट लाएँ। ऑलराउंडर सेक्शन में मैंने अपनी टीम में क्रिस मॉरिस को जगह दी है और कायरन पोलार्ड को भी जगह दी है। दोनों अपनी टीम से अच्छे प्लेयर्स हैं। क्रिस मॉरिस डेथ में बॉलिंग करेंगे, पोलार्ड अपनी टीम से फिनिशिंग करते हैं और जरूरत पड़ने पर रन भी कर सकते हैं और दोनों ही जनरली कैचिंग पोजीशंस पे रहते हैं। पोलार्ड को काफ़ी कम लोगों ने लिए इस मैच में, उम्मीद करूँ इस मैच में हमारे लिए अच्छे डिफरेंशियल पिक साबित हो कायरन पोलार्ड। मैं अपनी टीम में यहाँ पे मोइन अली को भी लेना चाह रहा हूँ। मोइन अली को लेने का भी फायदा है, as a left arm as left handed batsman बहुत है मुंबई की टीम में, एक राइट आर्म ऑफ स्पिनर काफ़ी ज़्यादा काम आ सकता है, मोइन अली वो काम करके दे सकते हैं। इनफैक्ट यहाँ वॉशिंगटन सुंदर भी हैं। मैं क्यों आपको इनके बारे में बता रहा हूँ, क्योंकि कृणाल पांड्या, ठीक है, यहाँ पे कृणाल पांड्या के अलावा सौरभ तिवारी, सौरभ तिवारी के अलावा दोनों विकेट कीपिंग सेक्शन में जो दिए हैं क्विंटन डिकॉक और ईशान किशन, चारों लेफ्ट हैंडर्स हैं and as left handed batsman बहुत हैं। आपको right arm off spinner Washington Sundar और मोइन अली बॉलिंग करते दिख सकते हैं अच्छी खासी बेंगलोर की टीम से, इसलिए मैंने इनको अपनी टीम में पिक किया और इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है इसलिए सुंदर के ऊपर प्रेफर किया है। You can also take Sundar in your team, बहुत अच्छी पिक रह सकती है ये भी। बॉलिंग में मैंने बुमराह को लिया है अपनी टीम में, मैंने यहाँ पर जगह दी है जेम्स पैटिंसन और मोहम्मद सिराज को। यह हल्का सा सेफर टीम है, इसमें आपको यूजी चहल नहीं दिख रहे, सबने विकेट्स लिए। यूजी चहल ने इस साल बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया ऑलरेडी बेंगलोर के लिए हर बार देते हैं, लेकिन मैंने अभी आपको बता दूं ग्यारह मैच में सोलह विकेटें हैं उनकी, फिर भी उनको ना लेते हुए रिस्क लिया है जेम्स पैटिंसन पे और सिराज पे, ताकि मैं अपनी टीम में विराट रख पाऊँ। ये दोस्तों थोड़ा सेफर कॉम्पोजिशन है। इनफैक्ट मेरी ये टीम टू रहने वाली है, मैं पहले आपको बता दूँ। ये आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, ऊपर आप देख भी सकते हैं ये टीम टू है, तो ध्यान रख के चलिएगा। Quinton de Kock, AB de Villiers को भी टीम में रखा है, विराट कोहली को कैप्टनसी और मॉरिस को दी है वाइस कैप्टनसी। अगर आप थोड़ा रिस्क लेकर फोर मेंबर या थ्री मेंबर खेलना चाहते हैं, मैंने उसके लिए ये अपना कॉम्बिनेशन बनाया है, इसमें विराट कोहली नहीं है। अब मुझे रिस्क लेना पड़ा, लेकिन मैं इसमें सारे अच्छे बॉलर्स ले पा रहा हूँ, चाहे वो युजवेंद्र चहल हो उनको भी ले पा रहा हूँ, चाहे मैं यहाँ पे अपनी टीम में पोलार्ड को देख रहे हो उनको ले पा रहा हूँ। आप चाहते हैं बोल्ट तो बोल्ट को ले सकते हैं और ईशान किशन को भी ले पा रहा हूँ, एरन फिंच, देवदत्त पडिक्कल दोनों को ही ले पा रहा हूँ। दोस्तों अगर आपको थोड़ा रिस्क लगे तो आप दूसरा कॉम्बिनेशन ले सकते हैं, लेकिन ये कॉम्बिनेशन को मेजरली मैं ट्राई करने वाला हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई है। आप चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करें, आपको अगर कुछ इन्फॉर्मेटिव लगता है तो सब्सक्राइब करेंगे, ताकि मैं आपको पाकिस्तान जिम्बाब्वे का भी परसों का मैच कवर करके दूँ। वीडियो का नोटिफिकेशन आए तो बेल आइकन जरूर दबाएं। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा।